दोस्तों SBI clerk prelims जो है एग्जामिनेशन खत्म हो चुके हैं और छात्रों में दो बात को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंता चल रही है। एक तो ये कि मेंस एग्जामिनेशन कैसे क्वालिफाई करें, जिसके लिए दोस्तों हमारे चैनल पे प्रिपरेशन आपको कराया जा रहा है मेंस का, तो वहाँ आप चेकआउट कर सकते हैं। और दूसरा प्रॉब्लम है दोस्तों कि cut off क्या जाएगा, तो वो प्रॉब्लम के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों कुल मिला के इस वीडियो में हम दो तीन चीज़ें देखेंगे। एक तो ये देखेंगे कि expected cut off कितना हो सकता है और कुछ इंसाइट्स मैं आपको बताऊँगा जो प्रीवियस आपका cut off गया था पिछले साल 2020 का, उससे हिसाब से बताऊँगा ताकि थोड़ा आप आइडिया लगा पाओगे। अब एक बात बता दीजिए दोस्तों कि जो SBI clerk एग्जामिनेशन आपका चार दिन हुआ था, ठीक है, तो ये चारों दिन को मिला करके बोला जा रहा है, किसी पर्टिकुलर डे के बारे में नहीं बल्कि चारों दिन के बारे में बात की जा रही है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। एक खास बात और है दोस्तों कि इसमें जो SBI clerk prelims होता है दोस्तों, इसमें कोई भी सेक्शनल cut off नहीं है, तो ये आपके लिए अच्छी बात है कि ओवरऑल cut off देखा जाएगा तो ओवरऑल आप मार्क्स ले आते हैं तो अच्छी बात है, यानी कि किसी अगर आपको सेक्शन बहुत अच्छे मार्क्स आ गए और किसी में कम भी आ गए तो वो कंपनसेट हो सकता है, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं कि किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो तीन चीज़ों पे मेनली डिपेंड करता है दोस्तों। एक तो आपका डिफिकल्टी लेवल होता है, इसके हिसाब से आपका नॉर्मलाइजेशन होता है। आपको अगर नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ कि नॉर्मलाइजेशन होता है दोस्तों। अब नॉर्मलाइजेशन क्या होता है कि अगर आपने मान लो 75 सही आंसर किए, ठीक है, तो हो सकता है आपका मार्क्स ऊपर भी जाए और हो सकता है नीचे भी जाए, ये डिपेंड करेगा। एक फॉर्मूला होता है नॉर्मलाइजेशन को, उसके हिसाब से इसमें जो टॉपर्स होते हैं, आपके जो भी सेशन हुए थे उस सेशन में जिस टॉपर आए थे उसके हिसाब से मार्क्स आपका कंपेयर करके ऊपर नीचे जाया जाता है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो नॉर्मलाइजेशन होगा। फिर जो दोस्तों नंबर ऑफ कैंडिडेट जितने अपीयर किए थे और नंबर ऑफ वैकेंसी जितने रीच की थी, तो सिर्फ और सिर्फ हमको ये पता है कि पाँच हज़ार के करीबन थी, बाकी ये दोनों फैक्टर हमें नहीं पता। अगर पता होते तो मे बी हम इसको कैलकुलेट कर पाते, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों expected cut off की। तो cut off जो है दोस्तों वो हाई जाने का यहाँ पे चांसेस है थोड़ा बहुत, ठीक है। एग्जाम इजी था इसीलिए हाई जाएगा, आपको समझना चाहिए कि अगर इजी रहता है तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे ज़्यादा ज़्यादा अटेम्प्ट करते हैं और सही अटेम्प्ट करते हैं तो फिर cut off हाई जाता है। तो यहाँ पे करीबन करीबन जो cut off हमारे द्वारा एक्सपेक्टेड आपको बताया जा रहा है वो सिक्सटी से सिक्सटी सिक्स बताया जा रहा है। अब ये किस बेसिस पे है दोस्तों, तो हमने कई सारे स्टूडेंट्स के रिव्यूज़ लिए थे और हमारे जो एजुकेटर हैं दोस्तों वो भी खुद एग्जामिनेशन देने के लिए गए थे ताकि आपको सेल्फ एनालिसिस बता सकें। तो उन सभी चीज़ों को मिला करके हम एक आपको फिगर बता पा रहे हैं, एक रेंज बता पा रहे हैं। ये ऑफिशियल फिगर बिल्कुल भी नहीं है, तो इसको इस तरह से ऑफिशियल नहीं समझिएगा। इससे क्या आइडिया मिलता है मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, चलिए ठीक है। तो चलिए अब नीचे देखते हैं दोस्तों प्रीवियस ईयर cut off के बारे में। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे स्टेट वाइज, हाँ अगर आपको ये नहीं पता तो SBI clerk का जो cut off आता है दोस्तों वो स्टेट वाइज आता है और सेक्शन वाइज भी आता है। सिर्फ यहाँ पे हमने जनरल कैटेगरी का स्टेट वाइज आपको दिया है ताकि एक आइडिया मोटा मोटी मिल जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग स्टेट्स के हैं। तो अगर हाईएस्ट बोला जाए दोस्तों, पिछले बार जो गया था वो गया था पंजाब का सतहत्तर दशमलव पाँच जीरो, इतना cut off गया था पंजाब का। और लोएस्ट की बात किया जाए दोस्तों, लोएस्ट गया था महाराष्ट्र, सॉरी गुजरात का गया था fifty six point seven five, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि डिफरेंस जो है लगभग दोस्तों 21 मार्क्स का था, 21 मार्क्स का डिफरेंस हो गया। अगर हम इसका दोस्तों एवरेज निकालें, अगर हम इसकी टोटल एवरेज निकालते हैं तो ये आता है दोस्तों sixty seven point एट फोर, ठीक है, 67.84। तो आप देखोगे कि हाईएस्ट कितना है दोस्तों, तो हाईएस्ट गया है 77.50 और लो, लोएस्ट कितना गया है 56.75। दोनों के बीच में अंतर कितना है, करीबन करीबन 20-21 नंबर का अंतर है। और जो मीडियम देख सकते हैं वो कितना पे है, 67.84 पे है। तो इससे भी यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 नंबर और इससे भी देख सकते हैं कि करीबन करीबन 10 नंबर। तो यानी कि ये एक काइंड ऑफ सेफ नंबर हो सकता है आप लोगों के लिए अगर आपने 67 या 70 के करीबन अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, अगर जिन्होंने भी 70 से एबव किए हैं तो मोस्टली वो थोड़ा सा रिलैक्स हो सकते हैं। लेकिन इसमें भी दोस्तों आप लोग का नॉर्मलाइजेशन आएगा, उसके बाद ही आपका मार्क्स दिया जाएगा। तो इसलिए इतना भी ज़्यादा हम इसमें अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि कितना नॉर्मलाइजेशन जाएगा नहीं जाएगा। बाकी ओवरऑल जो cut off है उसके हिसाब से अगर आप इतना के करीबन 66 67, जैसे कि हमने पिछले बार भी आप, आपको बताया कि 60 से 66 अगर आप अटेम्प्ट करते हैं तो वो एक अच्छा cut off माना जाएगा, अच्छा अटेम्प्ट माना जाएगा, ठीक है। तो इस बेसिस पे हम बता रहे हैं। और जो 62 से ये बता रहे हैं दोस्तों cut off जो है ये expected cut off हम लोग नॉर्मलाइजेशन करके ही बता रहे हैं कि क्योंकि कितने बच्चों ने एग्जामिनेशन वगैरह दिया था उस हिसाब से। अब अपने स्टेट वाइज जो है आप अपने यहाँ पे देख सकते हैं कि किस स्टेट से हैं तो उसमें कितने आए थे, उस हिसाब से भी आप थोड़ा बहुत आइडिया लगा सकते हैं क्योंकि उसी हिसाब से पैटर्न चलता है। अनटिल अनलेस जो है आपके जो एग्जामिनेशन थे वो डिफिकल्ट लेवल या इजी लेवल के ना आ जाए, ठीक है। बाकी जितने स्टूडेंट देते थे जनरली उतने ही स्टूडेंट जो है इस बार भी अपियर किए ही होंगे, ठीक है। तो ये एक आइडिया था। बाकी आप लोग उतना घबराइए नहीं, और अगर आपको लगता है कि आपने 70 से एबव अच्छा मार्क्स ला रहे हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पे मेंस की तैयारी में लग जाइए, बाकी कंफ्यूज नहीं हुए। एक्चुअली स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन यही होता है ना कि उसको मेंस की तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो ये सबसे गलत बात है। गलत बात इसलिए क्योंकि वो मेंस की तैयारी शुरू से ही करनी चाहिए था, बाद में नहीं, क्योंकि यहाँ पे ऐसा एक दौर आ जाता है जहाँ पे IBPS clerk भी आ चुका है, तो बच्चों को समझ में नहीं आता है कि IBPS clerk पे फोकस करें या भाई हम SBI clerk मेन्स पे फोकस करें। तो वही बात है दोस्तों कि SBI clerk मेन्स में अब ज़्यादा समय बचता नहीं है, दिया नहीं जाता है मेंस एग्जामिनेशन के लिए। तो अगर आप कर लिए तो अच्छी बात है, नहीं कर पाए तो आप क्वालिफाई होकर भी करके भी नहीं कर पाओगे अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी मेंस पहले से नहीं थी, तो आप IBPS clerk पे लग सकते हैं। तो ये मोटा मोटी आइडिया है। और जो भी नए स्टूडेंट्स हैं उनको ही ये ज़्यादा कंफ्यूजन होती है, जिन्होंने ऑलरेडी काफ़ी सारे एग्जामिनेशन दे रखे होंगे उनको यहाँ पे चिंता नहीं होती। तो उनके लिए हम बताना चाहेंगे कि आप अपने मेरिट पे लीजिए, ये नहीं देखिए कि कौन क्या करने वाला है, कौन किस चीज़ की तैयारी करिए, अपने मेरिट पे देखिए। आपको लगता है, आपके अंदर से आवाज़ आती है कि हाँ मेरा मेन्स में हो जाएगा, मेन्स के लिए क्वालिफाई कर जाऊंगा और मेन्स की तैयारी मेरी अच्छी है, तभी आप आगे बढ़िए, नहीं तो आप IBPS clerk के थ्रू के तरफ बढ़ सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा हेल्पफुल रहा होगा। बाकी दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में आप प्लीज़ अपना स्टेट बता दीजिएगा और अपने जो अटेम्प्टेड मार्क्स हैं कितना वो बता दीजिएगा, और आपके हिसाब से cut off कितना जाता है वो भी बता दीजिएगा। ये तीन चीज़ें जो हैं आप लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा ताकि बाकी सारे स्टूडेंट्स को भी हेल्प हो जाए। तो इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।